Panipat शहर खासकर ग्रामीण हलके में आज लोगों के बीच चर्चा का विषय बना हुआ है बाबरपुर गांव। चर्चा इसलिए है क्योंकि बाबरपुर का नाम बदला जा रहा है, जिसकी घोषणा तक हो चुकी है कि अब बाबरपुर को नानकपुर के नाम से जाना जाएगा। कल पानीपत में नगर निगम हाउस की मीटिंग हुई। मीटिंग में विधायक प्रमोद विज ने ये बात रखी कि बाबरपुर का नाम बदला जाए और उसका नाम नानकपुर रखा जाए, जिस पर सहमति भी बन गई। हालांकि अभी इसकी ऊपर से मंजूरी मिलनी बाकी है। इस मामले को विधायक प्रमोद विज ने बकायदा अपने सोशल साइट्स पर पोस्ट भी किया कि पानीपत शहर की बाबरपुर क्षेत्र का नाम अब होगा नानकपुर, जिस पर लोगों के पॉजिटिव कमेंट्स भी आए और लोगों ने इस काम को सराहा भी। इतना ही नहीं, मीडिया में भी ये मुद्दा काफी सुर्खियों में रहा। बाबरपुर का नाम इसलिए भी बदला जा रहा है क्योंकि कहा जा रहा है कि श्री गुरु नानक देव जी यहाँ पर आए थे, इसलिए बाबरपुर का नाम श्री गुरु नानक देव जी के नाम पर नानकपुर रखा जा रहा है। लेकिन आज सुबह जब धीरे धीरे लोगों को इस बात का पता लगा तो इस मामले में बहस छिड़ गई। जो इस बात से खुश नहीं हैं, वो विरोध जता रहे हैं और व्हाट्सएप ग्रुप में बकायदा विधायक प्रमोद विज के पुतले फूकने की बात भी कही जा रही है। सबसे पहले आप उस ग्रुप की वो चैटिंग देखिए। कोई लिख रहा है कि ये सही नहीं है, तो किसी ने लिखा है कि प्रमोद विज का हमारी बाबरपुर मंडी से क्या मतलब, हमारी बाबरपुर मंडी ग्रामीण में आती है। तो आगे किसी ने लिखा कि बाबरपुर एल्डिगो से काफी बेहतर है। उसके बाद किसी ने लिखा है कि अगर नाम बदला जाएगा तो वो पानीपत शहर में प्रमोद विज के पुतले फूकेंगे। इसके अलावा जब इस बारे में किसी ने जानकारी के तौर पर कुछ लिख कर भेजा तो उसका रिप्लाई देते हुए कहा गया कि कल सभी बाबरपुर मंडी वासी इस विषय में मीटिंग करेंगे। सभी बाबरपुर मंडी वासी नाखुश हैं और विधायक प्रमोद विज को कोस रहे हैं, जिसके बाद से अब पूरे पानीपत में जुबानी जंग छिड़ गई है। कोई इसके पक्ष में बोल रहा है तो कोई इससे नाखुश नजर आ रहा है। हालांकि जब इस तरह की बातें होने लगी तो कुछ देर बाद ही प्रमोद विज के सोशल साइट्स पर एक और पोस्ट डाली जाती है, जिसे आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। लिखा गया है कि मुझे समझ नहीं आता कि प्रताड़नाओं और हमलों से बनाई गई मुगलिया गुलामी की निशानी को खट्टर सरकार मिटा रही है, तो कुछ लोगों की छाती पर सांप क्यों लौट रहे हैं। मुझे दुख होता है ऐसी मानसिकता पर। विधायक प्रमोद विज द्वारा पोस्ट डाली गई। उधर बाबरपुर मंडी के लोगों द्वारा कल इस विषय पर इकट्ठा होने की बात कही गई है। अब पूरे शहर में इस बात को लेकर चर्चा हो रही है। आप इस बारे में क्या कुछ सोचते हैं कि क्या नाम बदला जाना चाहिए? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। VOICE OF PANIPAT के लिए Kulwant Singh.